नमस्कार दर्शकों, मैं हूं आपके साथ प्रीति पवार। आप देख रहे हैं कार्यक्रम स्वस्थ विचार, जहां आपको आपके हर असाध्य से असाध्य रोगों के आयुर्वेदिक उपचार बताए जाते हैं। और आप जानते हैं ये उपचार हमें बताते हैं असाध्य रोग निवारक गायत्री सिद्ध पंडित श्री लक्ष्मण दास रतन भारद्वाज जी। तो चलिए मिलकर स्वागत करते हैं गुरु जी का। गुरु जी आपका बहुत बहुत स्वागत है, नमस्कार।
नमस्कार।
दर्शकों, इस कार्यक्रम में हम रोजाना एक रोग पर चर्चा करते हैं, विस्तार से आपको कारण बताते हैं, लक्षण बताते हैं और साथ ही साथ देते हैं आपको आयुर्वेदिक निदान भी। इसी कड़ी में आज हम आधा सीसी के बारे में बात करेंगे, लेकिन गुरुजी से इस चर्चा को आगे बढ़ाएं पहले यहाँ मैं आपको बता दूं कि अगर शारीरिक कोई समस्या है आपके साथ, आपका कोई अपना परिजन है जो बहुत लंबे समय से बीमारी से पीड़ित है, तो आप उन्हें स्वस्थ विचार आश्रम लेकर आ सकते हैं। और अगर आप सीधे गुरुजी से सवाल करना चाहते हैं तो भी जो इस वक्त आपकी स्क्रीन पर नंबर है उस पर संपर्क करके आप सीधे गुरुजी से अपनी शारीरिक समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हैं सवाल करके। गुरुजी, जैसा आपने सुना, आज हमारा चर्चा का विषय रहेगा आधा सीसी का दर्द। दर्शकों को बताएं, जिसे हम आधा सीसी का दर्द, कोई से migraine भी कहता है, तो ये किस प्रकार का दर्द है, दर्शकों को बताएं और उपचार भी दें।
देखो, आधे सिर के दर्द होने के दो कारण हैं। पहला कारण तो है आप सफ़र कर रहे हैं और सूरज निकल रहा है, उसमें लालगी है
जी।
और आप पूर्व दिशा को मुंह करके पेशाब कर रहे हैं और सूरज पे निगाह पड़ गई तो आपको दाएं साइड दर्द होगा आधे सिर का।
जी।
जैसे जैसे सूर्य बढ़ता जाएगा दर्द बढ़ता जाएगा और जैसे जैसे सूर्य घटता जाएगा दर्द घटता जाएगा, दिन अस्त होगा दर्द बंद हो जाएगा। और शाम को दिन अस्त होने पे जब सूर्य लालगी पे आता है तो पश्चिम को मुंह करके यदि आप पेशाब कर रहे हैं तो आपको बाएं साइड होगा।
जी।
और दूसरा इसका कि आपका नज़ला जुकाम बिगड़ गया और आपके सिर में आधी तरफ को नज़ला जम गया, तो जिस साइड नज़ला जम गया उस साइड बहुत भयंकर दर्द होता है और दिन रात चलता है। वो ये नहीं है कि दिन दिन में चलता है, वो दिन रात चलता है।
जी।
अब इस रोग के लिए डॉक्टरों ने तो एक बहुत अच्छी लाइन पकड़ी हुई है कि ऐसे कि जेबें काटने में बहुत निपुण है। हफ्ते की दवाई दे देते कि खाओ और आराम करो, हफ्ते के बाद जो बचा खुची जेबें होती है उसको काट लेते हैं, परंतु रोग कटता नहीं है।
जी।
ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मैं नाड़ी वैद्य हूँ। जब रोगी आधे सिर के दर्द से थक करके मेरे पास आता है, मेरे पास आने के नाड़ी परीक्षण कराने के दस सेकंड के बाद वो दर्द बंद हो जाता है। क्योंकि मैंने जड़ी बूटियों से ऐसी ऐसी दवाइयाँ बना रखी हैं कि मेरे लिए हर एक रोग ऐसे है जैसे खेत में से गाजर मूली निकालना। मैं किसी रोग को असध्य नहीं मानता, सब सध्या है। बाकी आपके घर में इसका उपचार है सबसे अच्छा कि आप आग जलाएं, उपला जब धुआं रहित हो जाए, धुआं न रहे, तो उसके ऊपर थोड़ी सी हल्दी डाल करके उससे धुआं आए और नाक से अंदर खींचना है। जैसे नाक से अंदर खींचेंगे बहुत तेज़ आपको छींकें आएंगी और नज़ले के टुकड़ों के टुकड़े पड़ेंगे और आपको राहत मिलेगी। और इसके साथ दूसरा काम है कि आपने आधा चम्मच हल्दी ली पीसी हुई, पचास ग्राम पानी में उसको उबाला, उबाली देने के बाद नीचे उतार के उसको छान लिया। छान करके जब उसका टेम्परेचर 12 से 15 डिग्री के अंदर आया तो बाईं साइड दर्द है तो दाएं कान में डालना चार चार बूंद उस पानी की, और दाएं साइड दर्द है तो बाएं साइड डालना। जैसे ही कान में हल्दी वाला पानी डाला जाएगा आपका दर्द एकदम ऐसे समाप्त होगा जैसे जलती अग्नि में पतंगा नष्ट हो गया।
जी।
परंतु इसमें दो चीज़ों का विशेष ध्यान देना कि पानी जब भी पीना हल्का गर्म पानी पीना और ठंडा नहीं डालना, यानी 12 से 15 डिग्री गर्म होना चाहिए, न इससे ऊपर न इससे नीचे, तो आपका दर्द एकदम छू मात्र होगा। अब आपने खाने में क्या करना है कि इसमें भुने हुए चने पीस करके छिलके के साथ उसके सत्तू बना लो। जितने का भूख है उतने सत्तू लेके पानी में घोल के पी लें, चाहे पानी मिला के पी लें, चाहे उसका फक्का मारते रहें, ऊपर से पानी पीते रहें। जब तक आपके सिर का दर्द टोटली समाप्त नहीं होगा तब तक सिर्फ चने के सत्तुओं पर रहना। छिलके वाले चने के सत्तू खाएंगे, आपका पेट साफ होगा, नज़ला जल्दी समाप्त होगा, उतना आपको जल्दी आराम मिलेगा। आज पूरे संसार के अंदर मैंने एलोपैथी को, आयुर्वेद, यूनानी, होम्योपैथी, नेचर को, सबको निवेदन किया है कि जिस रोगी के उपचार करके आप थक चुके हैं, आपको उसमें सफलता नहीं मिल रही है, उस रोगी को आप बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेके मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में लाइए। जिस दिन आश्रम में लाना उस दिन रात्रि दस बजे तक खिला पिला के दातन कूला करा के बड़ी इलायची काले वाली मुंह में चूसने के लिए दे दें, उसके बाद वो सो जाए। सुबह नौ से दस के अंदर नामकरण कराएं, दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाएगा। उसमें जो भी कमी शरीर के अंदर पाई जाएगी वो दवाइयाँ दी जाएगी। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। नब्ज में जो भी बीमारी मिलेगी सब दवाइयाँ इकट्ठी दी जाएगी। यहाँ पे डॉक्टरों वाला हिसाब नहीं है कि जो आपने रोग बताया या मशीन ने रोग बताया वही दवाई देनी। ना तो मैं मशीनों से टेस्ट करता, ना किसी की टेस्ट रिपोर्ट देखता, ना किसी मरीज से पूछता हूँ। जब रोगी बारह घंटे खाली पेट रह के नाड़ी परीक्षण कराता तो पैर के तलुए से सिर के बाल तक जो भी रोग है नब्ज में आया सब दवाइयाँ दी जाती हैं। यदि रोगी दवाई नियम से खाता है, परहेज करता है और शाम को साढ़े तीन बजे तक रुक के एक्यूप्रेशर कराता है तो पहले दिन रोगी को कम से कम बीस से पच्चीस परसेंट आराम मिल जाता है। पंद्रह दिन में पचास से साठ परसेंट आराम मिलता है। एक महीने में रोग समाप्त होता है, दवाइयाँ बंद हो जाती हैं।
मेरा नाम सीमा है सर और मैं सोनीपत से आई हूँ। पहले तो मेरे सिर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता था, तब स्टार्टिंग में दीनदयाल से दवाई खाई, वहाँ उन्होंने सीटी स्कैन किया और और भी टेस्ट हुए छोटे मोटे, तो वहाँ से भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। उसके बाद में अभी अक्टूबर से छाती में ज़्यादा दर्द रहने लगा और लगातार बढ़ता ही जा रहा था, तो सीटी स्कैन वो तो पहले हो ही चुका था, तो उन्होंने तो कोई बताया ही नहीं था। और यहाँ आने के बाद जैसे ये टेस्ट अपने सारे जो हो चुके हैं, छाती के भी जो पूरे टेस्ट हो गए थे, तो उनमें भी कोई दिक्कत आई नहीं। आरएमएल हॉस्पिटल में जो टेस्ट करवाए थे उनमें भी कोई दिक्कत नहीं आई। और अब यहाँ गुरुजी के पास, फिर हम आखिरी में यहाँ गुरुजी के पास आए हैं, तो उन्होंने बताया कि गैस्ट्रिक प्रॉब्लम थी और अभी तीन महीने से तो काफ़ी आराम महसूस होया और अब तो बिल्कुल ठीक हूँ मैं।
मेरा नाम अशपाल सिंह भुल्लर है और ये मेरे साथ मेरी भांजी बैठी है, जिसका नाम जसमीत कौर है। ये कश्मीर से बिलोंग करती है। इसके बारे में कुछ बताना चाहूँगा कि डॉक्टरों ने इसको मंदबुद्धि डिक्लेयर किया था, क्योंकि बचपन से ही इसका दिमाग पूरी तरह काम नहीं करता। पर एलोपैथी का हमने हर संभव इलाज कराया, लेकिन उसके बाद भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। इसकी उम्र इस समय लगभग तेरह साल है। तो कुछ समय पहले इसकी मदर ने टीवी पे प्रोग्राम देखा, जिसमें कि बाबा जी ने काफ़ी मरीजों को ठीक करने के बारे में बताया। बाबा जी ने इसकी नाड़ी परीक्षण किया। नाड़ी परीक्षण के बाद जो उन्होंने इसको दवाइयाँ दी, वो इतनी सही साबित हुई हैं कि पंद्रह दिन के अंदर अंदर इस लड़की को लगभग 20 से 25 परसेंट फ़र्क पड़ गया है।
फिलहाल एक कॉलर जुड़ गए हैं, आइए इनसे बात करते हैं। हेलो
हाँ नमस्ते मैम।
जी नमस्कार, नाम बताएं, कहाँ से बात कर रही हैं आप?
ज्योति श्रीवास्तव बोल रही हूँ ग्रेटर नोएडा से।
सवाल करें ज्योति जी, गुरुजी सुन रहे हैं आपको।
मैम अभी बेटे को शुगर हो गई है लेटेस्ट अभी एक महीने पहले ही डायग्नोज हुई है।
उम्र क्या है बेटे की?
उन्नीस साल।
जी
देखो बेटा, आज शुगर होती है तली हुई चीज़ों से, मैदे की चीज़ों से, ठंडे पानी से, बेटाइम में खाने से। जब लीवर पचाएगी तो पैंक्रियास इंसुलिन कहाँ से बनाएगी? और इसका इलाज आज पूरे संसार के अंदर मेडिकल साइंस में नहीं है। मेरे पास ऐसा है जैसे खेत में से गाजर मूली निकालना। आप जिस दिन मेरे पास लाएंगे उस दिन रात्रि दस बजे तक खिला पिला के दातन कूड़ा करवा के बड़ी इलायची मुंह में इसको चूसने के लिए दे दें। सुबह नौ से दस के अंदर इसका नामकरण कराना, दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाएगा। उसमें जो भी कमी शरीर के अंदर पाई जाएगी दवाइयाँ दी जाएंगी। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। यानी जो भी रोग मिलेगा सब दवाइयाँ इकट्ठी दी जाएंगी। यदि दवाई नियम से खाते हैं, परहेज करते हैं, जिस दिन आएगा उस दिन तो इसको दस परसेंट का आराम मिलेगा, पंद्रह दिन में इसको पचास से साठ परसेंट आराम मिलेगा, एक महीने में इसका रोग बिल्कुल समाप्त होगा। परंतु चीनी का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना, मैदे की चीज़ें बिल्कुल नहीं खानी, ठंडा पानी नहीं पीना, फ्रिज की रखी चीज़ें कोई नहीं खानी। जो परहेज बताए जाएंगे वो करेंगे तो एक महीने में इसकी नब्बे एक सौ चालीस जो चाहिए वो ही रहेगी, न इससे ऊपर न इससे नीचे। ना तो इसमें इंसुलिन लेनी पड़ेगी ना शुगर फ्री गोलियाँ खानी पड़ेगी।
जी बिल्कुल, तो आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। आपके बच्चे की उम्र अभी बहुत ही छोटी है, मात्र 19 साल का आपने बताया, और उनको शुगर की समस्या है, तो आप परेशान बिल्कुल भी ना हो। स्वस्थ विचार आश्रम में इसका पूर्णतः इलाज संभव है, लेकिन आपको अपने बेटे को यहाँ पर लेके आना होगा।
नाड़ी परीक्षण के बाद जब गुरुजी दवाएं देंगे वो नियम परहेज के साथ आप सेवन करें, उसके बाद अपने जो बेटे की जो शुगर की जो समस्या है इससे आप उसे निजात दिला सकती है। किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए आप हमें कॉल करें उन चार नंबर पर जो इस वक्त आपकी स्क्रीन पर है। कॉल करने का समय है सुबह दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे के बीच। साथ ही साथ दर्शकों, अगर जो गुरुजी यहाँ अचूक उपाय बताते हैं किसी कारण से आप ठीक ढंग से नहीं सुन पाए हैं तो आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, आप उन्हें दोबारा से सुन सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल swasth vichar सेहत की बात पर। साथ ही साथ यहाँ पर आपको उन लोगों से मिलने का भी मौका मिलता है जो swasth vichar आश्रम में आने के बाद पूर्ण रूप से स्वस्थ हुए हैं, अर्थात उनके इंटरव्यूज जो है वो हमारे यूट्यूब चैनल swasth vichar सेहत की बात पर उपलब्ध है। ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। गुरुजी यहाँ पर एक पहला व्हाट्सएप मैसेज ले लेते हैं। ये व्हाट्सएप मैसेज हमें आया है हरीश सिंह राणा जी का, जो कि न्यू अशोकनगर दिल्ली के रहने वाले हैं। ये लिखते हैं कि नमस्कार गुरुजी, जो मेरा मेरे बेटे का दिमाग बहुत ही कम है। ये सवाल है उनका।
देखिए, दिमाग किसी का कम नहीं होता है, तो मेडिकल साइंस इसके आगे बिल्कुल फेल है। और हमारा आयुर्वेद, यूनानी, होम्योपैथी ये भी थ्योरी के ऊपर चलता है, प्रैक्टिकल नहीं है। आप इसको बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में लाइए। जिस दिन आश्रम में लाना उस दिन रात्रि दस बजे तक खिला पिला के दातन कूड़ा करवा के बड़ी इलायची मुंह में चूसने के लिए दे दें। सुबह नौ से दस के अंदर इसका नामकरण कराना, दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाएंगे नाड़ी परीक्षण में। फिर उसके अनुसार जो जो इसके अंदर कमियां दवाइयाँ दी जाएंगी, यह दवाइयाँ आप नियम से खिलाते हैं, परहेज करते हैं, तो जिस दिन आश्रम में आएगा उस दिन तो इसको पाँच से दस परसेंट आराम मिलेगा। पंद्रह दिन में इसको कम से कम चालीस से पचास परसेंट आराम मिलेगा। डेढ़ दो महीने में पूर्ण रूप से स्वस्थ होगा। जो उसकी उम्र है उसके अनुसार उसकी मेमोरी आ जाएगी।
जी बिल्कुल, तो आपने बताया आपके बच्चे में जो है वो थोड़े दिमाग की कमी है, उसे हम ऑटिज्म या मंद बुद्धि या दिमाग दिमाग का अविकसित होना भी कहते हैं। तो आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, ऐसे मरीजों का, ऐसे रोगियों का swasth vichar आश्रम में पूर्णतः इलाज संभव है। वो भी और बच्चों की तरह आम जिंदगी जी सकता है, लेकिन पहले आपको उसे swasth vichar आश्रम लेकर आना होगा। जो दवाएं दी जाएंगी नियम पर इसके साथ सेवन कराएं और फिर देखिए जो आपका बच्चा है वो कैसे दूसरे बच्चों की तरह आम जिंदगी जीने लगता है। किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए नंबर आपकी स्क्रीन पर है, इन पे आप संपर्क करें। संपर्क करने का समय है सुबह दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे के बीच। इसके साथ साथ दर्शकों, अगर आप घर से बाहर हैं और नहीं चाहते कि गुरुजी का कार्यक्रम जो आप रोज़ाना बहुत ही प्यार के साथ देखते हैं वो मिस ना हो, तो आप उसे बेहद ही आसानी से हमारे यूट्यूब चैनल स्वस्थ संस्कृति टीवी पर देख सकते हैं रोज़ाना इसी तरह से शाम साढ़े सात से साढ़े आठ बजे तक। और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आयुर्वेद के साथ जुड़ सके, आयुर्वेद का लाभ उठा सके। एक और कॉलर जुड़ गए हैं, आइए इनसे बात करते हैं। हेलो
हेलो।
जी नमस्कार, नाम बताएं, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
मैं लखनऊ से रहा हूँ आगरा से।
जी सवाल करें, गुरुजी सुन रहे हैं आपको।
ऐसा है कि मेरी बेटी है, उसका तीन बार बच्चे का ग्रोथ नहीं बढ़ता था।
जी।
देखो ऐसा है, मैं नाड़ी वैद्य हूँ, मुझे आपको कुछ नहीं बताना पड़ेगा, ना कोई कागज पत्तर लाना। आप ऐसा कीजिए, बुधवार छोड़कर गुरुवार से लेकर मंगलवार के बीच में मेरे आश्रम में आइए। जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहें। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण कराएं। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूंगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाएगा। उसमें जो भी कमी शरीर के अंदर पाई जाएगी दवाइयाँ दी जाएंगी। दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। जब ये दवाइयाँ डाली जाएंगी, शाम को साढ़े तीन बजे आपको प्रेशर किया जाएगा, तो जिस दिन आएंगे उसी दिन आपको पंद्रह से बीस परसेंट आराम तो ज़रूर मिलेगा। और यदि दवाई नियम से खाते हैं तो पंद्रह दिन में आपको पचास से साठ परसेंट आराम मिलेगा। महीने डेढ़ महीने में रोग समाप्त होगा, दवाइयाँ बंद हो जाएगी।
जी बिल्कुल, तो आप अपने रोग से छुटकारा पा सकते हैं। गुरुजी बिना नाड़ी परीक्षण के कोई दवाई नहीं देते हैं, इसलिए दर्शकों जिन रोगों का टीवी के माध्यम से उपचार संभव होता है गुरुजी उन्हें प्राथमिक उपचार, घरेलू उपचार बता देते हैं। लेकिन जिन रोगों का टीवी के माध्यम से उपचार संभव नहीं, उन्हें सलाह दी जाती है कि वो स्वस्थ विचार आश्रम आए, अपने रोग का कारण जाने और जो गुरुजी जो दवाएं देंगे वो नियम परहेज के साथ अपने बच्चे को या फिर अपने परिजन को सेवन कराएं। इसके माध्यम से आप जो है अपने जो रोग है उनसे छुटकारा पा सकते हैं। दर्शकों किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संस्थान आने से पहले कोई शंका है आपके मन में, आप बहुत दूर से आ रहे हैं, आप चाहते हैं कि ये जानकारी मेरे पास होनी चाहिए आश्रम आने से पहले, संस्थान आने से पहले, तो आप उन चार नंबर पर फ़ोन करें जो इस वक्त आपकी स्क्रीन पर है। इन नंबर पर आपको सभी प्रकार की जानकारी प्राप्त होगी। कॉल करने का जो समय है वो है सुबह दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे के बीच। साथ ही साथ दर्शकों आप घर बैठे गुरुजी की पुस्तकें भी मंगा सकते हैं उन्हीं चार नंबर पर कॉल करके जो आपकी स्क्रीन पर है। इनके माध्यम से आप घर बैठे अपनी पुस्तकें प्राप्त कर सकते हैं और अपने साथ साथ अपनों का इलाज कर सकते हैं। एक कॉलर जुड़ गए हैं, आइए इनसे बात करते हैं। हेलो।
हाँ हेलो।
जी नमस्कार, नाम बताएं, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
मैं विशाखापट्टनम से बात कर रहा हूँ, आंध्र प्रदेश से। मेरा नाम रवि है।
जी सवाल करें, गुरुजी सुन रहे हैं आपको।
अ, मुझे पेट में सूजन है, इसके लिए कोई उपचार है घरेलू?
पेट में सूजन है गुरुजी।
देखो बेटा, मैदे की चीज़ें, तली हुई चीज़ें, बासी खाना, बेटैमा खाना, मीट मछली का अधिक सेवन करना, ये पेट को ऐसे जाम लगाता है जैसे कीचड़ में कोई चीज़ फंस जाती है।
अब मैं नाड़ी वैद्य हूँ, मैं डॉक्टर तो हूँ नहीं कि आपने बताया और मैं कहूँ जाओ कमिश्टर से फलानी दवाई खा लो। मैं जड़ी बूटियों से इलाज करता हूँ, मैं नाड़ी वैद्य हूँ। मेरी अपनी फार्मेसी है दवाइयाँ बनाने की। मेरी दवाई मेरे आश्रम में बनती है, मैं बाहर किसी को बेचने के लिए दवाइयाँ नहीं देता। और इन दवाइयों की विशेषता है कि जिस दिन रोगी आता है, नाड़ी परीक्षण कराता है, उसी दिन रोगी को 10 से 15 परसेंट आराम तो हर एक को मिलता ही मिलता है। जिसका भाग अच्छा है उसको पैंतीस चालीस परसेंट भी मिल जाता है। और यहाँ की दवाइयाँ सारी उम्र नहीं खानी पड़ती, किसी को महीना, किसी को डेढ़, किसी को दो, ज़्यादा से ज़्यादा तीन महीने जैसे रोग समाप्त होता है दवाइयाँ बंद हो जाती।
जी बिल्कुल, तो जानकारी सारी आपको गुरुजी ने दे दी है। दर्शकों, अगर आप भी चाहते हैं ये देखना कि किस प्रकार से स्वस्थ विचार आश्रम में इलाज किया जाता है, किस प्रकार से जब रोगी यहाँ पर आता है, किस स्थिति में आता है और जब वो जाता है पहले ही दिन तो कितना परसेंट का आराम उसको मिलता है, ये सारी जो चीज़ें हैं आपको तभी देखने को मिलेंगी जब आप स्वस्थ विचार आश्रम आएंगे। यहाँ पर देखेंगे कि किस प्रकार से जो गुरुजी है उनका मार्गदर्शन करते हैं, उनको जीवन जीने का सही तरीका बताते हैं और फिर जो आयुर्वेदिक दवाइयाँ देते हैं उन्हें विश्वास के साथ वो सभी लेकर जाते हैं और फिर पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाते हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं मात्र एक से डेढ़ महीने में अपने पुराने से पुराने रोग से छुटकारा पाना, तो आप स्वस्थ विचार आश्रम आ सकते हैं। आश्रम पर आने की सभी जानकारी इस वक्त आपकी स्क्रीन पर है। कॉल करने का समय है सुबह दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे के बीच। अब वक्त है कार्यक्रम को विराम देने का। गुरुजी, आप यहाँ आए, लोगों की समस्याओं का समाधान किया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। किसी भी प्रकार की जानकारी आप एकत्रित करना चाहते हैं आश्रम आने से पहले, तो जो नंबर आपकी स्क्रीन पर है इन पे आप संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने का समय है सुबह दस बजे से लेकर शाम पाँच बजे के बीच। साथ ही साथ आप हमारे दोनों यूट्यूब चैनल स्वस्थ विचार सेहत की बात और संस्कृति टीवी को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आयुर्वेद के साथ जुड़ सके, आयुर्वेद का लाभ उठा सके। अब इसी के साथ मुझे भी दीजिए अनुमति। नमस्कार।